मैं समझता हूँ कि कैस्टमा च्छा दिनों तक चलने वाला एक ऐसा महुपसव है जिसमें खेल कूट से लेकर सांस्कृतिक साइस से लेकर सैचनिक तता विविट कारकरम सामील है यह हमारे इवा भारत की संस्कृति और परमपरा का प्रतुनित करता है यह कारकरम में सारेरिक, मांसिक और भावनात्मक रूप से सामील होना, विक्टिकत विकास के लिए उपलब्त सभी उसरों को जानना इवाम उन से लाव उठाना तता समाज और देश के विकास में युगदान देना इवाओं के लिए आवाज सक है यह होने वाले कारकरमों का उद्देश विविन विश्विद्यालयों कॉलेजे के छातरों को अपनी परतिवा, कौसल और विचारों को परदशित करने के लिए एक मंच तता आउसर परदान करता है चट्थी बार इस मौसों के आउजन के लिए मैं एम्स के बुनेस्वर के छास संग को बहुत बढ़ाई देता हूँ सरवे भवन्तु सुखिना, सरवे संदु निरावाए हमारी सदियों पुराने संकल्प को इसी सताथी में पूरा करना है गरीब से गरीब को इलाज मिले, स्वास्त की बेहतर सुईदा मिले इसके लिए मान्य परदान मंत्री मोदी जी ने अयुस्मान भारत के तहट पचास करोड़ लोगों को जोड़ा गया है अयुस्मान भारत के मिशन के तहट कैंसर, दिल की बिमारी, किट्नी और लीवर समेट कई बिमारियों के इलाज इस स्वजना में सामिल किया गया है एक लाख साथ हज़ार से अधी कईश्मान भारत स्वस्थ और अरोग केंद्र डेश के गाउं तक बने हैं दस हज़ार जन अउजदी केट बनाए गये हैं, जहां नब्बे परतिसर्थ तक सस्थी दिमार फ्लब्त है भारत को भिक्सित बनाने के लिए स्वस्थ सेवाओं का भिक्सित होना भी उतना ही जरूरी है और इसके लिए विशाल भवन खड़ा कर देना इसका समाधान नहीं है बलकि प्रयाप संक्या में डॉक्टर, पैरामेडिकल्स का उपलब्ध होना भी उतना ही महाधूर है हम देख रहे हैं आज कि साधुनिक के जीवन सहली में रोग की संक्या भी बढ़ती जा रही है और रोगी की संक्या भी बढ़ती जा रही है लेकिन डॉक्टरों की कमी है और इनी बातों को ध्यार में रखकर मान्य प्रदान मंत्री जी में इन दस बर्स में 15 नए एम्स और करीब 300 मेडिकल कॉलेज जोड़े जा रहे हैं 2014 से अब तक 70,000 मेडिकल सीटे जोड़ी गई और टेली प्रामर्स ने 15 करोड आकरा पाड़ किया लगबक 10 बर्सों में देश में एम्स और की सीटे बढ़कर एक लाग से अधिक हो चुकी है इन बर्सों में देश में मेडिकल की पीजी सीटों में भी 110 प्रतिसत की बरोत्री हुई है ताकि आप नए डाक्टर आकर जो डाक्टरों की कमी है गाउं से लेकर सहर तक उसकी पूर्ति हो सके आज जब दुनिया भारत की तरफ इतनी आसावरन दिश्टी से देख रही है तो इसका असरे हमारे इवाओं को यानि मेरा मतलब है कि आप सभी को जाता है आज हम दुनिया की पच्वी अर्थ व्योस्ता है हमारा लक्षा इसे टॉप थिरी वैस्वी अर्थ व्योस्ता में ले जाना है देश की आर्थिक बिरिदी हमारे इवाओं के लिए अपार आउसर लेकर आए और नए वुचाईयों तक पहुचाने के नए रास्ते खुलेंगे खेल के छेत्र में भी हम दुनिया की बड़ी खेल सकती बंदी के ओर बढ़ रहा है हमने पिछले एस्याई खेलों और पहरा एस्याई खेलों में रिकार्ट पदक हासिल किया है ओलंपिक में हमारा पर्दसन बेहत प्रिनादाई करा है हमारे इवाओं ने दुनिया को अपनी परतिवा और कौसल दिखाया मुझे अचानकर प्रसंता हो रही कि इस मौसों के हिस्से के रूप में यहाँ खेल परतिवक्दा भी आजित की जाती है इससे ना केवल खेलों को बड़ावा मिलेगा बलकि हमारे इवाओं को खेल परतिवा दिखाने का आउसर भी मिलेगा अज बैस्विक आवाजे उठ रही है कि यह सदी भारत की सदी यह भारत के इवाओं की सदी होती भविस के कौसल के साथ नई प्रिडी को तयार करने के लिए एक ब्यवारी और भविस वादी सिक्चा पर्णानी का निर्मान करना नई राष्टिय सिक्चा निती का उद्देश है आज इवाओं को अपनी पसंद के अनुसार आगे बढ़ने की अजादी है मात्रि भासा और अस्थानिय भासाओं में पढ़ाई करने की अजादी मिली सरकार ने इंजरिंग जैसे तक्निकी पार्ट कर्बों को भी भारती भासाओं में छातरों के लिए उपलब्द कराना प्रारम कर दिया गया ये कैसा नियू है जो भविष के भारत निर्मान करने वाले इवाओं के भविष के लिए तयार करें आज देश के इवाओं के सामत से नए भारत का निर्मान हो रहा इवा सक्ति को सही मावने में राष्टी सक्ति बनाने का पर्यास किया जा रहा है। इवाओं को हर तरह से मदद की जा रहे हैं। चाहा वो इस्टार्ट अप इंडिया हो, फिर फिट इंडिया भियान हो, या खेलो इंडिया, सब कुछ इवाओं पर किंदरी हुए। यह पहल हमारी इवाओं पेड़ी की संभावनों का एक नया इको सिस्टम तयार कर रही है। यह हमारे इवाओं ही हैं जो भारत में इनोवेशन, इक्यूवेशन और स्टार्ट अप का नेतित कर रहे हैं। आज भारत दुनिया के स्टार्ट अप एको सिस्टम के सिर्फ तीन देशों में सामील है। तो इसके पीछे किसकी मैनत है आप लोगों का ही मैनत है। इसके पीछे आप जैसे देश के इवाओं का हाथ है। इसके पीछे आप जैसे इवाओं की टाकत है। हमारी युवाओं में समस्याओं का नवी समाधान खोजने की अधूत छमता है। ये आज नए नए एप बना रहे हैं ताकि ना सिर्फ उन्हें फाइदा हो बलकि देश वासियों को भी फाइदा हो। आज हमारा युवा टेक्नलोजी के माद्धम से एक्थोन के माद्धम से देश की हजारों समस्याओं के समाधान के लिए समाधान खोजने और समाधान परदान करने में अपने विवाग को प्योब कर रहे हैं। अब नेत्युत और निड़ने में भी युवाओं की सक्रिय भागेदारी पर जोड़ दिया जा रहा है। अब नेत्युत करने के लिए युवाओं आगे आ रहा है। गाहों, सहरों या कस्वा, हर जगा युवाओं का जोस चरम पर है। आज आप ये बदलाओं देख रहे हैं। दोहजार सैतालिस दक विक्सित भारत के संकल्प के दिसा में एक कदम मानता हूँ। जब हमारी सुतंता के सो बर्स पूरे होंगे, मेरे युवाओं सातियों जिबधारी आपके कंदों पर है। अमरीत काल में भारत को नई उचाई पर ले जाना आपका करतब है। आज हमारी युवा के पास इतिहास रचने का, इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज कराने का मौका मिला है। और दुनिया ने देखी एक कुरोना काल में, जिस तरह हमारे डाक्टरों ने अपनी जान की बाजी लगा कर ले। जो अच्छी बेवस्ता दी, दुनिया चाहिए डबल वी एचो ने भी तारिफ इसकी की है। तो डॉक्टर की पेशा को हम भगवान के रूप में मानते हैं। तो जैसे अब ही आपके एडवाईजर ने कहा कि हर डॉक्टर को सवेधन सीग होना बहुत जूरू दी। और एक कुरोना काल में हमारे भारत के डॉक्टरों दिखाने का काम दिया है। जो रॉक्राटमेंट है उसकी अनुसार हम लोगों की सेवा करें। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी हमारे देश का हर्यूप अहर जिम्हदारी को निष्टा पूर्थ सामर्थ पूर्थ निभाएंगे। मेरी ये भी कामना है कि बुनेस्वार का एम्स डेश में पहला एम्स ऐसा बने ये गवरों पराप्त करें। और इसमें जो भी सही हो आप चाहेंगे भारा सरगार से इसके पाल मैं करूंगा ये आपको मैं विश्वास दिलाना चाहता हूँ। इस सत्रों के साथ मैं एक बार भी इस मौसों का एउजन के लिए अपनी कुसी और गहरी सराना बेक्त करता हूँ। मुझे यकीन है कि अच्छात्रों के बीच एकता और सवार दलाएगा। उनके जीवन को सम्रिद्ध बनाएगा। यादों की ऐसी चाहब छोड़ेगी जो जीवन भर याद रहेगी। आसा करता हूँ कि परती भागयों को यहां बहुत अच्छा समय मिलेगा। मैं उस्व की सांदार सफलता की कामना करता हूँ। बंदे उतकल जन्नी जाहेद। जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला। तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेबा कुछ जो मैं भी बुलन तो नहीं।